हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope सारे बच्चे स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे और एग्जाम की तैयारियों में जुटे पड़े होंगे। आपकी इस तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए मैं लेकर के आई हूँ एक एग्जाम स्पेशल सेशन। तो आज के सेशन में हम लोग सॉल्व करेंगे सैम्पल पेपर क्वेश्चंस को। लास्ट टाइम पर सैम्पल पेपर को सॉल्व करना सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि कई बार सैम्पल पेपर से ही as it is questions board exam में पूछ लिए जाते हैं और सैम्पल पेपर को सॉल्व करके हमें कॉन्फिडेंस आता है कि यार हाँ, अब हमारी तैयारी अच्छी है, अच्छे लेवल पे चल रही है, हमें थोड़ी सी और मेहनत करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ सैम्पल पेपर क्वेश्चंस को सॉल्व करके एक आपको आइडिया लग जाता है कि बोर्ड एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कौन से क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन। तो हमारी आज की क्लास का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है कि चार मीटर फोकस दूरी वाले वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात करिए। करो। तो हमें दिया हुआ है फोकस दूरी चार मीटर। चूंकि हमारा जो लेंस है वो कैसा है, अवतल लेंस है। अवतल लेंस की फोकस दूरी कैसी होती है बच्चों? नेगेटिव होती है। हमें ज्ञात करनी है लेंस की क्षमता। तो लेंस की क्षमता का फॉर्मूला क्या होता है? P बराबर वन अपॉन एफ। अच्छा हाँ, आप लोग सोच रहे हो कि मैम हमें हमें आप ये क्वेश्चंस कहाँ से मिलेंगे, आप कौन से बुक से क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे हो? तो बच्चों ये बुक है ओसवाल गुरुकुल की, जिसमें आपको यू पी बोर्ड के जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, यानी कि जितने हमारे बोर्ड के सारे सेट्स के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको इस बुक में मिल जाएंगे। और साथ ही साथ एक बहुत ही अच्छी खासियत इस बुक की वो ये कि आपको सारे सॉल्व्ड क्वेश्चंस मिलेंगे, यानी कि क्वेश्चन के साथ आपको सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ यार, इस क्वेश्चन का जो है सॉल्यूशन ऐसे है और हमें इस क्वेश्चन में ऐसे लिखना चाहिए, दो नंबर में क्वेश्चन ये पूछा गया है तो हमें इतने लाइन में आंसर लिखना है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी बच्चों। साथ ही साथ आपको इस बुक में हिंदी, इंग्लिश, विज्ञान, गणित और सामाजिक विज्ञान सारे सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस मिलेंगे। तो यानी कि एक बुक जो है आपकी वो सभी के सभी सब्जेक्ट्स की पूरी तैयारी करा देगी। तो आपको ढूंढना नहीं है इस बुक को, है ना, परेशान नहीं होना है, क्योंकि मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके फटाफट से क्लिक करो और इस बुक को आज ही ले लो और प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो, है ना। तो बुक ढूंढने की जरूरत नहीं है, बस जाके सीधे लिंक पे क्लिक करना है और बुक को लेना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, उसमें आपको अपना टाइम लगाना है। तो चलिए जरा सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। तो P बराबर वन अपॉन एफ। बच्चों फोकस दूरी क्या है? माइनस का चार है, ठीक है।
देखो जब फोकस दूरी यहाँ पे क्या है, मीटर में है, है ना, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो हमारी क्षमता आएगी वो किस में आएगी, डायोप्टर में आएगी। हमें पता है कि अगर लेंस की क्षमता डायोप्टर में निकालनी है तो फोकस दूरी किस में होनी चाहिए, मीटर में होनी चाहिए। अब यहाँ पर ऑलरेडी मीटर में है तो हमें इसको मीटर में चेंज करने की जरूरत नहीं है। इसको सॉल्व करेंगे बच्चों, देखो नेगेटिव साइन तो आएगा ही आएगा, फोकस दूरी ऋणात्मक है इसलिए क्या होगा, लेंस की क्षमता भी ऋणात्मक होगी, निगेटिव होगी। जरा सॉल्व करिएगा, दशमलव लगाएंगे तो ये हो गया जीरो पॉइंट टू फाइव, यानी कि जो लेंस की क्षमता है वो कितनी है, माइनस का जीरो दशमलव दो पांच डायोप्टर। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ेंगे, अब जरा देखते हैं इसका next question. So next question है कि चालक का प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है। ये क्वेश्चन आपका जो है यू पी बोर्ड के सेट में पूछा गया है, एन एन सेट है उसमें पूछा गया है। चालक का प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है। बच्चों ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है, है ना। तो ये क्वेश्चन जो है अगर आप देखोगे तो इस ये जो ये क्वेश्चन है इससे रिलेटेड आपको या तो ऑब्जेक्टिव में भी जो है पूछ लिया जाएगा, या तो आपसे सब्जेक्टिव में ही एज it is ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। और ये क्वेश्चन आपका चार नंबर में पूछा गया है, बहुत ही आसान है। ठीक है, तो जरा समझते हैं। चालक का प्रतिरोध, प्रतिरोध क्या होता है, धारा के मार्ग में रुकावट, है ना। तो प्रतिरोध बच्चों क्या होता है, चालक का गुण होता है जो कि धारा के मार्ग में रुकावट उत्पन्न करता है। ठीक है, जैसे कि हमारे जो सफलता है उसमें रुकावट कौन डालता है, आलस, है ना। हमारा जो आलस है वो सफलता के मार्ग में रुकावट डालता है। उसी प्रकार से जो हमारा प्रतिरोध है वो क्या करता है, विद्युत धारा के मार्ग में रुकावट उत्पन्न करता है। यानी कि जो इसकी परिभाषा है वो क्या है कि प्रतिरोध चालक का वह गुण है, चालक का वह गुण जो विद्युत धारा के मार्ग में मार्ग में रुकावट उत्पन्न करता है। इसे आर से बच्चों रिप्रेजेंट करते हैं और इसका एस आई मात्रक होता है ओम। एस आई मात्रक क्या होता है, तो इसका एस आई मात्रक होता है ओम।
अब जो प्रतिरोध है वो बच्चों लंबाई, क्षेत्रफल, टेम्परेचर और चालक की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो देखेंगे तो जो प्रतिरोध है बच्चों सबसे पहले हम देखेंगे चालक की लंबाई पर निर्भर करता है, यानी कि अगर आप लंबा तार लोगे, जितना लंबा तार होगा उसके अंदर प्रतिरोध उतना ही ज्यादा होगा। लंबाई जितनी ज्यादा प्रतिरोध उतना अधिक, यानी कि जो प्रतिरोध है वो चालक की लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। सेकंड, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, यानी कि जो हमारा क्षेत्रफल है, है ना, अगर जो तार है वो ज्यादा मोटा है तो उसके अंदर क्या होगा, प्रतिरोध कम होगा। अगर तार पतला है तो उसके अंदर प्रतिरोध ज्यादा होगा, क्योंकि जो प्रतिरोध है वो अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तार जितना मोटा प्रतिरोध उतना कम, तार जितना पतला प्रतिरोध उतना ज्यादा। आगे बढ़ेंगे तो हमारा थर्ड पॉइंट है टेम्परेचर। यदि आप किसी चालक का टेम्परेचर बढ़ाएंगे, ताप बढ़ाएंगे, तो आप देखोगे कि प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ जाता है। साथ ही साथ चालक की प्रकृति, है ना, तो लास्ट पॉइंट क्या है, चालक की प्रकृति, यानी कि हमारे पास जो अलग अलग चालक है, जैसे कि आपके पास चांदी है, लोहा है, एल्यूमिनियम, तांबा, इन सब का जो प्रतिरोधकता है वो क्या होती है, अलग अलग होती है। तो आपने कौन सा तार यूज किया है इस पर भी डिपेंड करता है प्रतिरोध का मान, है ना। अगर आप चांदी यूज करोगे तो उसकी प्रतिरोधकता कम होती है, यानी कि उसका प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो अलग अलग चालक का प्रतिरोध अलग अलग होता है। बच्चों यहाँ से हमें एक फॉर्मूला मिलता है, जैसा कि हम देख सकते हैं कि प्रतिरोध अनुक्रमानुपाती है लंबाई के, व्युत्क्रमानुपाती है क्षेत्रफल के। तो यहां से हम लिख सकते हैं आर अनुक्रमानुपाती है एल अपॉन ए के। जब यहां से ये अनुक्रमानुपाती चिन्ह हटाया जाता है तो बच्चों यहां पर हमें एक नियतांक मिलता है, और ये नियतांक और कुछ नहीं बल्कि क्या है, विशिष्ट प्रतिरोध है। विशिष्ट प्रतिरोध कह लो या हम इसे ही कह सकते हैं प्रतिरोधकता, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता। प्रतिरोधकता बच्चों क्या होती है, तो देखो प्रतिरोधकता होती है किसी भी चालक के अंदर का नेचुरल प्रतिरोध। यदि प्रतिरोधकता अधिक है इसका मतलब कि उस चालक के अंदर विद्युत धारा को प्रवाहित करने का जो गुण होगा वो क्या होगा, कम होगा। अगर प्रतिरोधकता कम है इसका मतलब कि वो विद्युत का बहुत ही अच्छा चालक होगा। तो प्रतिरोधकता किसी भी चालक के अंदर मौजूद उसका नेचुरल प्रतिरोध होता है। प्रतिरोधकता को चेंज नहीं किया जा सकता है, ये कांस्टेंट होता है। तो प्रतिरोधकता लंबाई और क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करती है। तो बच्चों आज के इस क्लास में हम लोगों ने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कशन किया और आपको इस बुक को आज ही परचेज करना है, ओसवाल गुरुकुल। इसका जो डिस्क्रिप्शन मैंने क्या कर, लिंक दिया हुआ है, जहां पे क्लिक करके आप इस बुक को ईजिली ले सकते हैं। तो आपको आज से ही प्रैक्टिस स्टार्ट कर देनी है। जितनी ज़्यादा सैम्पल अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। तो मिलते हैं आपसे अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और हाँ, बुक को लेना मत भूलना। Bye bye.